तो आज का ये वीडियो काफी हटके होने वाल है अगर आप हमारे पुराने सब्सक्राइबर है तो आपको पता होगा और अगर आप पहली बर हमारे ये वीडियो को देख रहे हैं तो मैं बता देता हूं कि मैं अक्सर बताते रहे हूं बेस लैप्टॉप अंडर 40,000, 50,000 या जो कोई भी प्राइस का टेगरी में लेकिन आज का वीडियो में प्राइस के डेगरी के को लेकर नहीं बना रहा हूं तो आज का ये वीडियो जैसे के मैंने बताए ठोड़ा हटके हैं यह दि आप एक नए लैप्टॉप लेने की सूच रहे हैं जो वेट में हलका हो देखने में Sleek और Stylis हो और साथी में Slim भी हो तो इस विडियो को देखते रहे क्योंकि आज हम जानेंगे based thin and lightweight laptop اور бывает stilist बी हो और इसके साथ ही हम जाने किया ये laptop आपके निर्स को पूरा करता है और इसके अलावा भी हम जाने किया ये सारे laptop gaming के लिए अच्छा होगा या video editing के लिए अच्छा होगा ये सारी बात है video में हम जानेंगे तो video को देखते रहें अगर आपने हमारे वेबसाइट अभी तक विजिट नहीं किया तो देर की इस बात का अब तो आप हमारे वेबसाइट में जाके नए नए चीजे सीख सकते हैं तो जरूर विजिट किजिएगा वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा अब जाके चेक कर स दिस्प्ले देखने को मिल जाता है जिसमें डिस्प्ले के चारओ तरफ एक थीन वेजिल्स देखने को मिल जाता है जो एक अच्छा लुक देता इस लैप्टॉप को प्रोसेसर की बात करें तो इसमें आपको इंटेल का तरफ से आने वाला को और आई-5 एट जेनरेशन का से देखने को मिल जाता है तो इसमें आपको 8GB का RAM और 256GB का SSD देखने को मिल जाता है अगर आपको SSD storage के बारे में नहीं पते हैं और यह laptop में होने से क्या फाइदा होता है तो आप हमारे वेब साइट में जाके यह सारी चीछे जान सकते हैं इसके लिंक में वीडियो के description में देदूंगा आप जाके वहां से जरूर चेक करें क्योंकि यह जानना बहुत ही जरूरी है अगर आप एक laptop लेने वाले वह भी SSD storage वाला तो वीडियो के नीचे description में लिंक देदूंगा आप जाके जरूर पढ़ें और जाने SSD storage होने का फाइदा graphics card की बात करती इसमें आपको Intel के तरफ से आने वाला integrated graphics देखने को मिल जाता है USB ports की बात करती इसमें आपको 2 USB 3.1 port देखने को मिल जाता है जो की है type A और एक type C 3.1 port देखने को मिल जाता है यदि आप यह laptop खड़िदना चाहते है तो वीडियो के नीचे इसके description में लिंक दे सकते हैं बढ़ते हैं हमारे next laptop के तरफ और यह laptop आता है Asus के तरफ से Asus VivoBook 14 तो इस laptop की specification के बारे में बात करें तो इसमें 14 इंच का full HD display देखने को मिल जाता है और processor की बात करें तो इसमें आपको Intel के तरफ से आने वाला Core i5 8 Gen processor देखने को मिल जाता है और इस laptop में हमें अच् 10GB तक तो यह एक अच्छी बात है इस laptop की इस storage की बात करें तो इसमें आपको 512GB का SSD storage देखने को मिल जाता है और एक USB 3.8 Type A और साथी में आपको USB 3.1 Type C port भी देखने को मिल जाता है इस specs के लावा इस laptop में हमें fingerprint scanner भी देखने को मिल जाता है तो यह काफी अच्छी बात है और इसके साथी इसमें आपको fast charging का option देखने को मिल जाता है और company दावा करता है 0-60% battery चार्ज करता हो भी 59 मिनिट्स में तो अगर आप यह laptop घडिना चाहेंगे तो मैं फीडियो के नीचे description में link दे दूंगा अब जाकर वहां से इसे check कर सकते हैं हमारा next laptop आता है MSI के तरफ से MSI modern 14 इस laptop के specification के बारे में बात करें तो इसमें हमें 14-inch का full estate display देखने को मिल जाता है और इसके साथ ही हम इसमें नेरो बेजिल्स की अराउंड डिस्प्लेइद देखने को मिल जाता है जिसे एक अच्छा लूप मिल जाता है laptop को प्रोसेसर की बात करें तो इसमें आपको Intel का तरफ से आने वाला Core i5 10th generation का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है जो कि यह काफी अच्छी बात है वहीं फिर एमों स्टूरिज की बात करें तो इस लैप्टॉप में आपको 8GB का RAM और साथी में 512GB का SSD स्टूरिज देखने को मिल जाता है आए अब जाना थी इस लैप्टॉप के ग्राफिक्स कार्ट के बारे में तो इसमें किसी भी तरह के डिस्क्रीट ग्राफिक्स कार्ट देखने को मिल जाता है और दो USB 3.2 Type-C port तो यह थी वो सारी लैप्टॉप के स्पेसिफिकेशन के बारे में जनकारी अब चलिए जान लेते हैं इन तीनों लैप्टॉप में से आपके लिए कौन सा बेस्ट निकल करा था आपके निट्स का हिसाब से तो आई आप जान लेते हैं तो इन सारे लैप्टॉप में से सबसे बेस्ट लैप्टॉप निकल कर आता है असुस का असुस भीवो बुक 14 और इसके साथ ही आपको एक अपक्रेड़ेबल रैम ओप्शन देखने को मिल जाता है जिसे आप अपक्रेड करके 12GB तक एक्सपैंड कर सकते हैं और ग्राफ देखने को नहीं मिलता है बलकि इसमें हमैं एक इन फीडिया के तरफ से आने वाला 2GB का ग्राफिक्स कार्ड देखने को मिल जाता है तो यह तीनों चीज मिला के इसे एक best overall laptop बनाता है तो यदि आप graphics related काम करते हैं अपने laptop में तो आसुस भीवबूक 14 आपके लिए best option है क्योंकि graphics related काम करने के लिए हमें extra graphics card की जरूरत पड़ती है तो यदि आप वीडियो editing करते हैं या photoshop या illustrator चलाते हैं तो आपके लिए आसुस का वीवबूक 14 सबसे बेस्ट आप्शन है और यदि आप गेम खिलना पसंद करते हैं तो हमारी वाली वीडियो जरूर देखा और इस laptop में भी आप अच्छी खासी medium sitting में गेम खेली सकते हैं बीना किसी लैक के यदि आप एक latest processor वाला laptop लेने चाह रहे हैं तो MSI Modern 14 आपके लिए एक अच्छा option निकल कर आता है क्योंकि इसमें हम इंटेल का i5 10 जेनरेशन प्रोसेसर देखने को मिल जाता है तो यह laptop भी एक अच्छा option निकल कर आता है यदि आप लेटेस्ट प्रोसेसर वाला laptop लेने चाह रहे हैं जो हो तो यह में आपको integrated graphics देखने को मिल जाता है जो आता है Intel के तरफ से UST 620 graphics यदि आप graphics related काम करते हैं तो यह laptop आपके लिए साइद बेस ना हो पर ऐसे डे-to-day टास्क के लिए यह laptop एक अच्छा option निकल कर आता है हाँ इस laptop में भी आप वीडियो एडिटिंग कर सकते हैं Photoshop चला सकते है और गेम भी खेल सकते हैं लेकिन यह उतना fast नहीं निकल कर आएगा जितना कि आपको Asus VivoBook 14 में देखने को मिल जाएगा और यदि आप एक HP का laptop लेने चाह रहा है तो HPNP 13 भी एक अच्छा option निकल कर आता है alternate बोल सकते हैं MSI Modern 14 का तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना में मिलते हैं आप से एक और नए वीडियो में तब तक के लिए अलबीदा अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो देर की इस बात की वीडियो के नीचे देख सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर हमारे चैनल से जूड़ जाए झाल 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 झाल